Hello students, 60 days computer basic certification course की न्यू क्लास में आपका स्वागत है। हमने 60 days computer basic course start किया था, उसी से रिलेटेड आज की इस क्लास में हम नए टॉपिक को समझने वाले हैं। एक जानकारी आपको और दे दें, यदि आप हमारे इस सर्टिफिकेशन कोर्स को करने के बाद सर्टिफिकेट चाहते हैं जो कि सभी गवर्नमेंट और प्राइवेट जॉब में वैलिड है, तो उसकी लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दी हुई है। उस लिंक को क्लिक करके हमारे इस सर्टिफिकेशन कोर्स को ज्वाइन कीजिए और कुछ इस प्रकार का सर्टिफिकेट आपको इशू किया जाएगा जैसे ही आप हमारे सर्टिफिकेशन कोर्स को ज्वाइन करते हैं। ज्वाइन करने की लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दी गई है। किस प्रकार का सर्टिफिकेट मिलेगा उसकी डिज़ाइन आप यहां पर देख सकते हैं। हमारा ये सर्टिफिकेट सभी गवर्नमेंट और प्राइवेट जॉब में मान्य है। तो अभी जाकर के वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जो लिंक दी हुई है उसे क्लिक करके इस कोर्स को ज्वाइन कीजिए।
अब हम फार्मूला टैब में फाइनेंशियल फंक्शन के अंतर्गत ये तीन फार्मूला दिए गए हैं, रेट, रिसीव्ड और RRI formula का यूज़ देखेंगे। सबसे पहले हम रेट फार्मूला का यूज़ देख लेते हैं। इसके लिए मैंने ये ब्लॉक तैयार किया है, इसे समझ लेते हैं। जैसे कि हमने लोन लिया है 2 लाख का और हमने कहा कि वह लोन हम इंस्टॉलमेंट में 3 ईयर में जमा कर देंगे, तो टोटल इंस्टॉलमेंट कितनी होंगी यहाँ पर निकाल लेते हैं। इक्वल टू टाइप करेंगे, फिर ईयर कितना है 3, और इसे कर देंगे इंटू 12 से, तो टोटल इंस्टॉलमेंट निकल के आ जाएगी। अब इसी तरह यहाँ पर सेकेंड में अगर हमने लिया है 6 लाख का लोन लिया है, तो उसकी जो हमने कहा कि 5 साल में हम वह पूरे पैसे लौटा देंगे, तो इंस्टॉलमेंट होंगी टोटल 5 साल इंटू 12, और ये आ गया इंस्टॉलमेंट, 60 इंस्टॉलमेंट होंगी। अब यहाँ पे इस फॉर्मूले का यूज़ होता है यह इंटरेस्ट रेट जो दिया गया है उसे निकालने के लिए, मगर यहाँ पे वैसे तो इंटरेस्ट रेट दिया गया है। अब इस इंटरेस्ट रेट अगर जैसे ही यहाँ पे जैसे दिया गया है 6% पहले का और सेकंड का 7%, वैसे इंटरेस्ट रेट यहाँ पे आ जाता है, तो ये जो हम फॉर्मूला यूज कर रहे हैं इंटरेस्ट रेट निकालने के लिए यह सही है, उसके द्वारा जो वैल्यू आई इंटरेस्ट रेट वह वैल्यू सही होगी। फिर अब हम यहाँ पर PMT value निकालनी पड़ेगी। इसके लिए मंथली जो हम इंस्टॉलमेंट पे करते हैं इंटरेस्ट के साथ वह वैल्यू निकालते हैं। इसके लिए हम इक्वल टू लगाएंगे, फिर टाइप करेंगे PMT bracket open, फिर रेट बोल रहा है तो रेट सेलेक्ट करेंगे। अब ये जो इंटरेस्ट रेट दिया गया है ये ईयरली दिया गया है, ईयर के हिसाब से दिया गया है, तो हम इसे 12 से भाग दे देते हैं, फिर कॉमा लगाएंगे, फिर नंबर ऑफ पीरियड मतलब इंस्टॉलमेंट कितनी है टोटल इसे सेलेक्ट करेंगे, फिर कॉमा लगाएंगे, फिर प्रेजेंट वैल्यू कितनी है इसे सेलेक्ट करेंगे। अब यहाँ पर फ्यूचर वैल्यू तो दी नहीं गई है और टाइप हमें सेलेक्ट नहीं करना है, तो ब्रैकेट क्लोज करके एंटर कर सकते हैं। तो ये आ गया मंथली इंस्टॉलमेंट। अब इस तरह सेकेंड वाले का निकाल लेते हैं। यहाँ पर टाइप करेंगे PMT bracket open rate 12 से भाग दे देते हैं, फिर कॉमा, फिर नंबर ऑफ पीरियड मतलब टोटल इंस्टॉलमेंट, फिर कॉमा, फिर यहाँ पे प्रेजेंट वैल्यू, फिर कॉमा। अगर यहाँ पे हम इसे लिखना नहीं चाहते तो यहाँ पे हम फ्यूचर वैल्यू को 0 लिख देते हैं और दी नहीं गई है। वैसे तो हमने यहाँ पे ऊपर वाले पे हमने ब्रैकेट लगा के क्लोज कर दिया था, ये फ्यूचर वैल्यू टाइप नहीं की थी। बाकी हम अगर लिखनी है तो हम यहाँ पे 0 टाइप कर सकते हैं और टाइप में हम 0 टाइप करके मतलब एंड ऑफ the period को सिलेक्ट करके और ब्रैकेट क्लोज करके एंटर कर देंगे। यहाँ पे वह वैल्यू मंथली जो इंस्टॉलमेंट पे करनी है वह वैल्यू भी निकल कर आ जाएगी। अब हम रेट निकालते हैं। अगर ये रेट यहाँ पर भी आ जाता है तो यह जो हमारा जो रेट निकला है वह वैल्यू सही होगी इस फॉर्मूला का यूज़ करके। अब हम निकालते हैं रेट, इक्वल टू लगाएंगे, फिर रेट टाइप करेंगे, फिर ब्रैकेट ओपन करेंगे, फिर नंबर ऑफ पीरियड मतलब ये टोटल इंस्टॉलमेंट, फिर कॉमा लगाएंगे, फिर PMT बोल रहा है तो PMT को सिलेक्ट करेंगे। अब एक मिनट, ये जो यहाँ पे डॉलर में दिखाई दे रहा है इसे मैं करेंसी में चेंज कर देता हूँ। अब करते हैं rate bracket open total instalment comma PMT comma loan amount. अब यहाँ पे जीरो भी टाइप कर सकते हैं या यहाँ पे ब्रैकेट क्लोज कर सकते हैं। तो फ्यूचर वैल्यू के हमने यहाँ पे जीरो टाइप कर देते हैं और कॉमा लगाते हैं, फिर जीरो, फिर यहाँ पे ब्रैकेट क्लोज करते हैं। जैसे हमें कुछ नहीं करना है, फिर इंटू कर देंगे यहाँ पर, क्योंकि यहाँ पे जो मंथली इंस्टॉलमेंट दी गई है यह मंथ के हिसाब से दी गई है, मगर हमें जो इंटरेस्ट रेट निकालना है वह निकालना है हमें एनुअली। तो यहाँ पे हम 12 से इंटू कर देते हैं और एंटर कर देते हैं। तो यहाँ पे जो इंटरेस्ट रेट था वही यहाँ पर निकल कर आ गया है रेट फार्मूला का यूज़ करके। इसी तरह सेकेंड वाले का निकाल लेते हैं, इक्वल टू लगाएंगे, फिर रेट, फिर ब्रैकेट ओपन, फिर number of period, total instalment, फिर कॉमा PMT value, फिर कॉमा, फिर प्रेजेंट वैल्यू, फिर कॉमा, फिर यहाँ पे जीरो फ्यूचर वैल्यू, कॉमा, फिर end of the period, bracket close और इनटू करके 12 कर देंगे, फिर एंटर करेंगे तो यहाँ पे ये आ गया इंटरेस्ट रेट। इस तरह से आप रेट फार्मूला का यूज करके इंटरेस्ट रेट निकाल सकते हैं।
अब हम रिसीव्ड फार्मूला का यूज़ देख लेते हैं। इसका यूज़ क्यों किया जाता है? इसका यूज़ किया जाता है जैसे हमने शेयर मार्केट या म्यूचुअल फंड में पैसा इन्वेस्ट किया है, मतलब इतना पैसा इन्वेस्ट किया है इस तारीख को और उसकी जो एंड डेट है ये दी गई है, तो इतने परसेंट डिस्काउंट में हमें मैच्योरिटी डेट के बाद कितना पैसा मिलेगा, उस अमाउंट को निकालने के लिए हम रिसीव्ड फार्मूला का यूज़ करते हैं। इसके लिए हमने ये एक ब्लॉक तैयार कर लिया है ये। अब हम इस फार्मूला का यूज़ करते हैं। इक्वल टू लगाएंगे, फिर टाइप करेंगे रिसीव्ड, फिर ब्रैकेट ओपन, फिर यहाँ पे बोल रहा है कि सेटलमेंट डेट जो दी गई है ये सिलेक्ट कर लिया, फिर कॉमा लगाया, फिर एंड डेट, फिर कॉमा, फिर यहाँ पे बोल रहा है कि इन्वेस्टमेंट कितना इन्वेस्टमेंट किया, ये 1 लाख, फिर कॉमा लगाएंगे, फिर कितना इंटरेस्ट मतलब डिस्काउंट मिल रहा है हमें, ये इंटरेस्ट रेट इसे सिलेक्ट करेंगे, फिर कॉमा लगाएंगे, फिर उसके बाद यहाँ पे बेसिक्स, बेसिक्स का मतलब होता है कि यहाँ पे जो ये डे काउंट करता है कि 1 ईयर में कितने डे होते हैं, तो यहाँ पे ये थर्ड नंबर पे दिखाई दे रहा है, इसलिए मैंने यहाँ पर डायरेक्टली 3 लिख दिया है कि 1 ईयर में 365 डे होते हैं। तो इसे सेलेक्ट करने के बाद ब्रैकेट क्लोज करेंगे और एंटर कर देंगे, तो यहाँ पे वह वैल्यू निकल के आ जाएगी। मैच्योरिटी डेट के बाद हमें इस इंटरेस्ट के साथ कितना पैसा मिलेगा, इस इंटरेस्ट रेट के साथ। फिर यहाँ पर सेकंड वाले का निकाल लेते हैं, इक्वल टू लगाएंगे, फिर टाइप करेंगे रिसीव्ड, फिर bracket open settlement date comma end date मतलब मैच्योरिटी डेट, फिर कॉमा, फिर कितना इन्वेस्टमेंट किया, फिर कॉमा, फिर इसका इंटरेस्ट रेट कितना है मतलब डिस्काउंट कितना है, फिर कॉमा, फिर बेसिक्स में 3, ब्रैकेट क्लोज और एंटर कर देंगे तो ये आ गया। फिर इसी तरह इसको मैं यहाँ पे इन दोनों को सिलेक्ट करके इसे नीचे ड्रैग कर देता हूँ, तो ये फॉर्मूला यहाँ पर कॉपी हो जाएगा और थर्ड वाले की वैल्यू निकल कर आ जाएगी। जैसे कि हमने यहाँ पे समझ लेते हैं, ये जो दशमलव में आ रहा है इसको मैं थोड़ा सा कम कर देता हूँ। ये फर्स्ट जो हमने इन्वेस्टमेंट किया था 1 लाख का किया था, तो मैच्योरिटी डेट के बाद हमें इतने परसेंट इंटरेस्ट पे हमें इतनी वैल्यू मिलेगी 1,42,857 रुपये 14 पैसे। फिर सेकेंड में 3 लाख इन्वेस्ट किया था तो हमें मैच्योरिटी डेट के बाद इतने परसेंट में मिलेगी 4,28,571 रुपये 43 पैसे। फिर यहाँ पर आएगी थर्ड में हमने इन्वेस्ट किया था 5 लाख, तो उसका जो मिलेगा इतने परसेंट इंटरेस्ट पे 7,14,285 रुपये 71 पैसे। इस तरह से आप रिसीव्ड फार्मूला का यूज़ करके मैच्योरिटी डेट के बाद कितना इंटरेस्ट, कितना अमाउंट मिलेगा इंटरेस्ट के साथ वह निकाल सकते हैं।
अब हम RRI formula का यूज़ देखते हैं, इसका यूज़ क्यों किया जाता है। जैसे हमने किसी को पैसे दिए या इन्वेस्ट किए पैसे 20,000 रुपये, तो वह उसने कहा कि हम 4 साल बाद तुम्हें इतना पैसा देंगे, मतलब 25,000, 20,000 का 4 साल बाद हम 25,000 देंगे। तो उसका जो इंटरेस्ट रेट है वह कितना है, उस रेट को निकालने के लिए हम RRI formula का यूज़ करते हैं। इसके लिए मैं यहाँ पर उस फार्मूला का यूज़ करता हूँ। यहाँ पर इक्वल टू टाइप करेंगे, फिर टाइप करेंगे RRI bracket open, फिर नंबर ऑफ पीरियड मतलब ये टोटल ईयर, इसे सेलेक्ट करना है, फिर कॉमा लगाना है, फिर उसके बाद फ्यूचर वैल्यू मतलब प्रेजेंट वैल्यू, इन्वेस्टमेंट कितना इन्वेस्टमेंट किया 20,000 का, इसे सेलेक्ट किया, फिर कॉमा लगाया, फिर उसके बाद मैच्योरिटी अमाउंट मतलब फ्यूचर वैल्यू आपकी कितनी है, मतलब वो कितना आपको वापस करेगा 25,000 रुपये, इसे सेलेक्ट करने के बाद ब्रैकेट क्लोज करके एंटर करेंगे तो ये वैल्यू आ जाएगी। अब यहाँ पे ये परसेंटेज में नहीं दिखा रहा है, तो अभी नॉर्मली ये फंक्शन के रूप में दिखा रहा है। अभी सेकंड वैल्यू निकाल लेते हैं, फिर बताता हूँ कि ये परसेंटेज में कैसे आएगा। इक्वल टू लगाएंगे, फिर यहाँ पे टाइप करेंगे RRI bracket open, number of period मतलब total years, comma present value मतलब कितना इन्वेस्ट किया, फ्यूचर वैल्यू मतलब मैच्योरिटी अमाउंट, 10 ईयर के बाद आपको कितना पैसा देगा, उसे सेलेक्ट करने के बाद ब्रैकेट क्लोज करेंगे और एंटर कर देंगे तो ये आ गया। अब ये फंक्शन में आ रहा है, तब दशमलव के बाद बहुत सारी संख्या आ रही है, तो यहाँ पे इन दोनों को सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर हम परसेंटेज में कर देंगे। अब यहाँ पे ये दशमलव के बाद की संख्या भी दिखाई दे रही है, तो यहाँ से ये परसेंटेज हम कम कर देते हैं, तो एक्चुअल जो परसेंटेज है कि इस पर कितना परसेंटेज लगा, मतलब कितना परसेंट हमें इंटरेस्ट मिलेगा, वह रेट यहाँ पर निकल कर आ गया है। यहाँ पे आ गया है, पहले का आ गया है कि 6% इंटरेस्ट रेट में वह हमें 4 साल बाद 25,000 रुपये देगा, और सेकेंड वाले का है कि 10 साल बाद वह 13% इंटरेस्ट रेट पे हमें 50,000 रुपये देगा। इस तरह से आप इंटरेस्ट रेट निकाल सकते हैं RRI formula का यूज़ करके।